हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ Bina lahasun pyaaj की स्पेशल थाली। सबसे पहले आटा गूंद देंगे। आटा गूंदने के लिए आटा को मैंने रख दिया है। इसमें मैंने थोड़े से अजवाइन को क्रश करके डाल दिया। अब इसमें मैंने थोड़े से पालक को मैंने अच्छे से धो के हल्का सा बॉईल करके मैंने इसको पेस्ट बना दिया। इसी पेस्ट से हम आटा गूंद लेंगे। अगर पेस्ट कम पड़ गया तो आप थोड़े से पानी से पानी भी डाल सकते हैं। अब मेरे पेस्ट है, मैं पेस्ट से गूंद लूँगी। देखिए मैंने आटा गूंद दिया है, पेस्ट पूरी हो गई है मेरी। देखिए हरा वाला आटा गूंद के रेडी हो गई। इसमें हल्का सा तेल डाल के अच्छे से मसल देंगे। अब दूसरे आटे के लिए मैंने इसमें आटा रख दिया। इसमें थोड़े से अजवाइन को फिर से क्रश करके डाल दिया और ये चुकंदर को मैंने अच्छे से काट के मिक्सी में पेस्ट पीस लिया था, इसको पेस्ट बना लिया। अब इससे मैं आटा गूंद लूँगी और पेस्ट डाल दूँगी। अगर कम पड़ गया तो थोड़े से पानी डाल के इसको मैं भी गूंद सकते हैं। देखिए दोस्तों, दूसरा वाला आटा भी रेडी हो गई है, एक लाल एक हरा। देखिए इधर मैंने सब्ज़ी बनाने के लिए कढ़ाई गरम कर दिया। कढ़ाई गरम हो गई, इसमें मैंने तेल डाल दिए सरसों के, या तेल भी गरम हो गए। अब इसमें मैंने डाल दिए कुछ दाने मेथी के, अब साथ में कुछ दाने जीरे के, वो भी चटक गए अच्छे से। देखिए कुछ खड़ा मसाला डाल दे रही मैं इसमें, और ये कद्दूकस करे हुए अदरक और कटे हुए हरी मिर्च। मिर्च अपने हिसाब से कर सकते हैं। देखिए दोस्तों मैंने इसको डाल दिया है मैंने भूनने के लिए। इसको दो दो मिनट के लिए भून लेंगे। देखिए भून लिया, अब इसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच हल्दी के और एक चम्मच कश्मीरी मिर्च। इसको भी दो सेकंड के लिए भून लूँगी। अब इसमें मैंने काट के रखा हुआ था ये गोभी और आलू, अच्छे से दो पे काट के इसको छोंक दूँगी। अब इसको दो मिनट के लिए मैं ढक के छोड़ दूँगी। देखिए दोस्तों दो मिनट हो गई है। इसको मैंने चला लिया। इसमें थोड़े से स्वाद अनुसार नमक, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे नमक को। अभी इसमें थोड़े से जगह बना के इसको मैंने दो बड़े टमाटर काट के रखे थे, इसको मैं कटे हुए टमाटर डाल दूँगी और इसको पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में ढक दूँगी। पाँच मिनट हो गई है। अब मैंने इसको चला लिया। देखिए टमाटर गल गई है। इसको मैं खुले में अब थोड़ी देर पकने दूँगी अच्छे से। इसमें मैं थोड़े से डाल दूँगी गरम मसाले। इसको अच्छे से मिक्स करके इसे खुले में चलाते चलाते दो मिनट और पका लूँगी। देखिए इधर मैंने चावल बनाने के चावल को धो दिया है। इसमें मैं पानी डाल दूँगी, नाप रही हूँ कितना हो गया पानी। देखिए इस हाथ के इस निशान तक पानी डालना है जब पतीले में चावल बनाते हैं तो। देखिए मैंने कम पड़ गया था और पानी डाले। देखिए इस निशान तक आ गई है पानी। अब इसको मैं बनाने के लिए गैस पे चढ़ा दूँगी। देखिए चूल्हे पे रख दिया मैंने, गैस ऑन कर दिया। इधर आलू गोभी हमारी बनकर रेडी हो गई है। इसमें मैं डाल दूँगी हरा धनिया।
इधर चावल बॉयल आ गई है, इसमें मैंने एक चम्मच देसी घी की डाल दिया। अगर ये चावल अच्छे से बॉयल हो के पानी सूख जाएगी तो गैस कम करके पाँच मिनट के लिए ढक देना है। इधर मैंने छोले बनाने के लिए कढ़ाई गरम कर दिया, कढ़ाई गरम हो गई है, इसमें मैंने सरसों के तेल डाल दिया, तेल भी अच्छे से गर्म हो गई। इसमें मैंने कुछ दाने मेथी के और थोड़े से जीरे को चट चटकाने देंगे। इसमें थोड़े से अजवाइन, ये भी अच्छे से चटक गई है। इसमें कुछ खड़े मसाले और ये कुछ दो सूखी मिर्च मैंने तोड़ के डाल दिया और कद्दूकस करे हुए अदरक और एक तेज़पत्ता। इसको दो सेकंड के लिए भून के इसमें मैंने तीन बड़े टमाटर के पेस्ट बना रखे थे, टमाटर के पेस्ट डाल दिया। इसमें साथ में एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच कश्मीरी मिर्च। इसको अच्छे से चला लूँगी और इसमें मैं जीरे धनिया की पेस्ट एक चम्मच जीरा धनिया की पाउडर सॉरी डाल दिया मैंने। इसको अच्छे से इसमें साथ में एक चम्मच गरम मसाला इसको अच्छे से मिक्स करके पकने के लिए छोड़ देंगे। जब तक मसाला रेडी हो रही है तब तक हम इधर छोले को रेडी करते हैं। इधर छोले अच्छे से बॉईल हो गई है मेरी। इसमें अब आधा से ज़्यादा, आधा से थोड़े से ज़्यादा छोले को मैं अलग कर दूँगी और ये बचे हुए छोले को मैं कलछी से अच्छे से दबा दबा के इसको ऐसे पेस्ट बना लूँगी ताकि छोले थोड़ा गाढ़ा होता है और अच्छे खाने में भी अच्छा लगता है। और देखिए मसाले भी रेडी हो गए, इसमें मैंने पेस्ट डाल दिया। इसमें साथ में मैं ये छोले भी डाल दूँगी। इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी गाढ़ी हो गई, इसमें थोड़े से पानी डाल डाल दूँगी। देखिए आपको कैसे अच्छा लगता है उसी हिसाब से पानी डाल दीजिएगा। देखिए थोड़े से स्वाद अनुसार नमक और इसमें कटा हुआ धनिया, इसको बॉयल आने के लिए छोड़ देंगे। देखिए अच्छे से बॉयल आ गई है। इधर चावल भी हमारी बनकर रेडी हो गई है। इधर अब पूड़ी तलने के लिए कढ़ाई रख दूँगी। कढ़ाई गर्म हो गई है, इसमें मैंने डाल दिया तेल। देखिए तेल गर्म हुई नहीं हुई चेक करने की चेक कर लिया। देखिए तेल भी हमारे अच्छे से गर्म हो गई है। अब इसमें मैं पूड़ी तल लूँगी, पहले हरे वाली पूड़ी तल लूँगी। देखिए हमारी पूड़ी अच्छे से फूल गई है। इसी तरह सारे हरे वाली पूड़ी को हम तल लेंगे। देखिए अब इसमें मैं लाल वाली पूड़ी को तल लूँगी। इसी तरह सारे लाल वाली पूड़ी को भी तल लेंगे। ऐसे कलरफुल चीज़ें बना दो तो बच्चे बहुत खुश होके खाते हैं, हेल्दी भी हो जाएगी। ऐसे तो खाते ही नहीं चुकंदर, इसी बहाने खा लेंगे। अच्छा टेस्टी भी होती, करारी अच्छी लगती है। अगर आपको अच्छा लगे दोस्तों, पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर लिख लीजिएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।